Hello everyone, good morning. Am I audible to everyone? Good morning Swati, Archana, Sudeep, सभी को गुड मॉर्निंग। क्या आप सभी को मेरी आवाज आ रही है? एक बार जल्दी से कंफर्म कीजिए। आज की डेट है 6th Nov 2023। आइए शुरुआत करते हैं आज की डिस्कशन की। सबसे पहले जान लेते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स हम देखने वाले हैं आज के न्यूज़पेपर में। तो फर्स्ट आर्टिकल जिसके बारे में हम बात करेंगे, <clears throat> as Andhra Pradesh alters PM में, मतलब प्रधानमंत्री आवास योजना name, centre puts 4000 crore fund on hold. पहला आर्टिकल ये है, इस स्कीम के बारे में हम जानेंगे। फिर नीचे हम चलते हैं, नीचे हमारे पास एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल आता है about urban planning in India. हम आज की शुरुआत यहीं से करेंगे, सीधा हम पहले बात करेंगे editorial की, and then we will move towards the prelims part, जहां पर हम प्रीलिम्स रिलेटेड न्यूज को कवर करेंगे। देन इसके बाद एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल आता है इंडिया भूटान रिलेशन के ऊपर। अभी रिसेंटली जो भूटान के किंग हैं उन्होंने विजिट किया है इंडिया को, तो कहीं ना कहीं एक असम बॉर्डर पे एक प्रोजेक्ट है, रेलवे प्रोजेक्ट, उसके बारे में बात करने आए हैं वो। तो we will discuss about India Bhutan relation कैसे रहे हैं, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से भी, इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से भी, सभी पर्सपेक्टिव से हम इसे डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। Then next important article is कि इंडिया की अभी रिव्यू होनी है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की एक रिव्यू होना है इंडिया की इकोनॉमी का, जहां पर यह देखा जाएगा कि इंडियन इकोनॉमी में क्या टेरर फंडिंग के लिए कोई गुंजाइश बची हुई है, या if we talk about money laundering, क्या वैसी घटनाएं इंडिया में देखने को मिलती है, तो उसका एक रिव्यू होना है। तो कुछ सजेशन दिए थे इन्होंने 2010 में जब ये रिव्यू हुआ था, उसको इंप्लीमेंट करने के लिए कुछ चेंजेस गवर्नमेंट लेके आई है, तो यहां पर उसके बारे में हम जानेंगे। Then next important article about Russia. Russia ने एक न्यूक्लियर मिसाइल को टेस्ट किया है, बैलिस्टिक मिसाइल है, वो सबमरीन से लॉन्च की गई है। तो यहां पर आपको ये याद रखना है कि जैसे थाडा के बारे में आपसे पूछा गया था, तो यहां पर इस मिसाइल के नाम का आपको पता होना चाहिए, बुलवा, बुलावा इसका नाम है। एंड अगर इसका लाइक नाम पूछा जाता है किस कंट्री से एसोसिएटेड है, तो यू मस्ट रिमेंबर कि ये रशिया से एसोसिएटेड है, तो इसके बारे में हम जानेंगे। Then we will talk about एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहां नीचे आता है, सऊदी और रशिया ने ऑयल कट्स को अभी फिर से इंपोज किया है। तो कहीं ना कहीं दो ऑर्गेनाइजेशन आपके न्यूज में आते हैं, ओपेक एंड ओपेक प्लस, इन दोनों के बारे में जानेंगे, इसका क्या इंपैक्ट होगा वर्ल्ड इकोनॉमी पे, उसको भी जानेंगे।
देन जीका वायरस के बारे में हम कुछ डिटेल जानेंगे क्योंकि इसकी जीनोम सीक्वेंसिंग की गई थी, तो इसके बारे में क्या इंफॉर्मेशन निकल के आई है, that is very important for us. And नीचे यहां पर वॉलबाचिया एक बैक्टीरिया है जो कि कुछ अगर मॉस्किटोज में पाया जाता है, सॉरी मॉस्किटोज में पाया जाता है तो उससे कहीं ना कहीं जैसे येलो फीवर या चिकनगुनिया जैसे बुखार में कमी देखने को मिलती है, तो इसके बारे में हम थोड़ा सा जानेंगे। तो these are the most important articles which we gonna discuss today. But before starting with the newspaper, let's come to the quotation part. Quote आज का है, sustainable development is development that meets the need of the present generation without compromising the ability of future generation to meet their own needs. मतलब यहां पर कहने का मतलब है कि जो रिसोर्सेज हम अभी यूज कर रहे हैं, all those resources, whether we talk about coal, crude oil, wind, uh, like, uh, water, anything like this, जो भी हम नेचुरल रिसोर्सेज अभी यूज कर रहे हैं, these are the things what we have borrowed from our future generation. मतलब एक पुराना कोट है जिसमें ये कहा जाता है कि ये जो रिसोर्सेज हम यूज कर रहे हैं, these are not what we have inherited from our forefather. मतलब हमें अपने पूर्वजों से नहीं मिली है विरासत, ये ये हमने बोरो कर रखे अपनी फ्यूचर जनरेशन से, तो we have to use them properly, जिसमें वेस्टेज कम हो, जिसमें इनके ऊपर इंपैक्ट कम हो। अब यहां पर इस कोट में भी यही कहा जा रहा है कि भाई रिसोर्सेज जो हैं वो कहीं ना कहीं आप इस तरह से इस्तेमाल कीजिए कि आप अपनी प्रेजेंट नीड को तो फुलफिल कर पाए, बट फ्यूचर जनरेशन की जो एबिलिटी है अपनी नीड्स को फुलफिल करने की, आप उसके ऊपर इंपैक्ट ना करें। अब इसी से रिलेटेड गांधी जी का एक, एक कोट है जिसमें गांधी जी कहते हैं there is enough for everyone's need but not for greed. अब इसी से रिलेटेड आज का हमारा editorial भी है। editorial में किस बारे में बात की गई है इसे समझते हैं। देखो, if we talk about urban planning in India, कहते हैं urban planning if we talk about, although most of the Indian population is residing in rural areas, but urbanization के अपने अलग ही कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, जिसमें से एक प्रॉब्लम आती है पोल्यूशन। एक प्रॉब्लम आती है पोल्यूशन। अब देखो, अगर मैं एक बात करूं कि एक पर्सन है जिसकी नीयत में ही खोट है, मींस ये पर्सन है जो लोगों को चीट करता है, मतलब उनके पैसे ठगता है, क्रिमिनल माइंड का है। अब अगर ये एक अच्छी वेशभूषा पहन ले, मींस कॉस्मेटिकली अपने आप को ऊपर से बदला हुआ दिखाई देने दि, दिखाता है वो, जैसे मोस्ट ऑफ द टाइम आपने लाइक इंडियन बॉलीवुड मूवीज में देखा होगा, the villain use to show himself as a बहुत बड़ा दानी है। तो सेम वे यहां पर आप एक चीज समझ के चलें कि जब हम पोल्यूशन की बात करते हैं तो हम कॉस्मेटिक।
चेंजेस के बारे में बात करते हैं। कॉस्मेटिक चेंजेस कैसे? जैसे if we talk about Delhi में एयर पोल्यूशन है, what will be the potential solution you will give? आप कहोगे सर स्मोक टावर्स लगा देते हैं, या हम वाटर स्प्रे कर देते हैं, है ना, हम इन्हीं दो चीजों के ऊपर फोकस करेंगे, या इसके अलावा दो चार चीजें और ऐड कर देते हैं, चलो ऑड इवन स्कीम लगा देते हैं, या कंस्ट्रक्शन के ऊपर बैन लगा देते हैं, या किसानों की स्टबल बर्निंग यानी पैडी बर्निंग के ऊपर जो लाइक पैडी स्ट्रॉ की बर्निंग है उसके ऊपर ब्लेम लगा देते हैं। Is it clear? अगर हम यहां पर देखें, हम सिर्फ कॉस्मेटिक चीजों को छेड़ रहे हैं जो एक्चुअल में प्रॉब्लम का एक छोटा सा अंश है, बट एक्चुअल में we are not addressing the problem. अब प्रॉब्लम कहां है? कहते हैं प्रॉब्लम है अर्बन प्लानिंग में, अर्बनाइजेशन में। Why is it so? Because most of the time you will see जो अर्बनाइजेशन है या अर्बन प्लानिंग है, ये क्या है? अर्बन प्लानिंग आपकी it is not sustainable. Why it is not sustainable? अब इसके लिए कुछ एग्जाम्पल दिए जाते हैं। एग्जाम्पल में कुछ आंकड़े हैं, आंकड़े हमारे लिए इतने कारगर साबित नहीं होते हैं, like not useful for our mains और prelims perspective. So let's discuss, like normally इसको, इस चीज को हम डिस्कस करते हैं। अगर आप अर्बन ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर्स को देखें, अर्बन ट्रांसपोर्ट सेक्टर को, तो you will see almost 60% of the pollution in every city is coming from this urban transportation sector. मतलब अर्बन ट्रांसपोर्टेशन जो है वो मेजर प्रॉब्लम की जड़ है। क्यों? देखिए, अगर हम बात करें पब्लिक ट्रांसपोर्ट की तो इसमें बहुत सी प्रॉब्लम है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में प्रॉब्लम क्या है? समटाइम इट्स कॉस्टली, क्योंकि 85% of Indian workers are in informal sector, है ना, इनफॉर्मल सेक्टर्स में है, और उनको ऐसा लगता है कि भाई अगर हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूज करेंगे, अब मान लो मेरे को, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, I love to travel in public transport, but Delhi में मैं जहां पर रहता था वहां, मतलब मैं मोती नगर में रहता था। अब अगर मोती नगर से मुझे करोल बाग जाना हो तो मेरे को बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता था। जैसे पहले तो 3 से 4 किलोमीटर तक मुझे एक ऐसे मेन रोड पे आने के लिए लगता था टाइम, जहां से मैं एक्चुअल में किसी ऑटो को या किसी चीज को ले सकूं, जहां से मैं मेट्रो स्टेशन तक पहुंच सकूं। अब 2 से 3 किलोमीटर अगर मैं ये ट्रेवल कर रहा हूं, फिर ऑटो से मैं 2 किलोमीटर ट्रेवल करूंगा और फिर मैं मेट्रो में ट्रेवल करूंगा और फिर मेट्रो से आगे ऑफिस तक जाने के लिए फिर से मेरे को ऑटो लेना पड़ेगा, बिकॉज दो किलोमीटर, दो ढाई किलोमीटर वहां से भी मेरा ऑफिस था।
अब यहां पर अगर आप इस चीज को पूरे को देखें तो इसमें टाइम बहुत ज्यादा यूज होगा। अब इनफॉर्मल सेक्टर्स में जो भी लोग होते हैं वो कहते हैं कि भाई देखो पैसा तो है ही है, पैसा क्योंकि देखिए यहां पर अलग-अलग संसाधन का आप इस्तेमाल करेंगे, एंड टू एंड कनेक्टिविटी आपके पास अवेलेबल नहीं है तो मोस्टली ये कॉस्टली बन जाएगा। जैसे अगर मान लो दस रुपए ऑटो वाला यहां ले रहा है, दस रुपए यहां पर ले रहा है और तीस रुपए मेट्रो का, तो सौ रुपए एक दिन का आने जाने का हो गया मेरा किसका, मेट्रो में। अब मेरी तो चलो सैलरी ठीक ठाक है, अब एक इनफॉर्मल सेक्टर में कोई लोग काम कर रहे हैं, आप अगर उनको देखें तो उनके लिए सौ रुपए का मतलब है कि तीन हजार रुपए एक महीने का। अगर किसी की सैलरी ही दस हजार रुपए हो तो क्या इस चीज को अफोर्ड कर पाएगा? जवाब है नहीं, जवाब है नहीं। तो यहां पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट कुछ मेट्रो सिटीज में अगर हम बात करते हैं काफी कॉस्टली रहता है। कॉस्टली रहने की वजह से जो पिचासी परसेंट इनफॉर्मल सेक्टर में लोग काम कर रहे हैं, अब देखो ना, एक बाइक है, एक बाइक एवरेज देती है, जैसे अगर कोई छोटी मोटी बाइक है हंड्रेड सीसी की या एक सौ दस सीसी की, वो सत्तर पैंसठ की एवरेज दे देती है। मतलब अगर आपको ऑफिस पांच किलोमीटर, जैसे मेरा ऑफिस सिर्फ पांच सात किलोमीटर ही है, अगर मैं मेट्रो की तरफ ना जाऊं और सीधा मैं अपने ऑफिस जाऊं तो सात किलोमीटर मेरा ऑफिस नहीं था। बट यहां पर अब क्योंकि मेरे को ये सब चीजें करनी पड़ रही है, सौ रुपए का मेरा खर्चा आ रहा है। अब सेम अगर मैं अपनी बाइक से ट्रेवल करूं तो मेरा खर्चा पड़ रहा है साठ सत्तर रुपए, तो यहां पर मेरे को तीस रुपए की बचत दिखती है। तो इस वजह से मैं क्या करूंगा, अपने व्हीकल को ले जाने की कोशिश करूंगा, पहली चीज। दूसरी चीज, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में अगर हम बात करें एंड टू एंड, जैसे मैंने यहां पर आपको यह बता ही दिया है, एंड टू एंड कनेक्टिविटी यानी last mile connectivity is not available, not everywhere. जैसे एक एग्जांपल देता हूं, अब मैं चंडीगढ़ रहता हूं, चंडीगढ़ से अगर मैं अपने पुश्तैनी गांव जाना चाहूं, पैट्रिक लाइक एंसेस्ट्रल जहां पर मेरे लोग लोग रहते हैं, तो वहां पर जाने के लिए मेरे को अप्रॉक्सीमेटली हाईवे से पांच से सात किलोमीटर पैदल जाना पड़ेगा, जहां पर कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं है। अब ऐसे सिनेरियो में लोग क्या प्रेफर करते हैं कि भाई ठीक है, वहां पर कोई ना कोई व्हीकल हो, अगर कोई अपना बंदा रह रहा हो उसको बुलाकर पब, मतलब पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है तो प्राइवेट व्हीकल्स यूज करेंगे। तो ये एक एग्जांपल दे रहा हूं। कई बार ऐसा होता है कि कई बार कनेक्टिविटी आपकी कंप्लीटली एस्टैब्लिश नहीं है, तो उस वजह से भी लोग क्या करते हैं, प्राइवेट मतलब प्राइवेट व्हीकल्स को प्रेफरेंस देते हैं। फिर इसके अलावा अगर आप ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर देखें तो रिसेंट टाइम में इसमें बहुत ज्यादा ग्रोथ देखने को मिली है। अब ग्रोथ के पीछे वेरियस रीजंस हैं। एक तो कॉस्ट जो है व्हीकल्स की, देखो इजी इजी ईएमआई मिलने लगी है, तो कॉस्ट जो है वो कम हो गई है। मींस अगर मेरे कार खरीदने की औकात है कि चार पांच लाख की एक कार खरीद सकता हूं, अब मेरे पास कैश पड़ा दो तीन लाख, अब मैं क्या करूंगा, उससे हायर सेगमेंट में भी जा, चला जा सकता हूं अगर मैं ईएमआई करवा लूं। अब अगर सेम टाइम अगर आप बात करें कि किसी की लाइक जो इनकम है दस बीस हजार है, तीस हजार है, चालीस हजार है, तो ही विल थिंक कि भाई एक बाइक ले लेते हैं, बाइक की ईएमआई करा देंगे, चार पांच हजार में पड़ेगी। अब इस तरह से जब आप ईएमआई सिस्टम देख, देखते हैं तो इससे आपको पता लगता है कि रिसेंट टाइम में बहुत ज्यादा चेंज आया ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में, जहां पर आप रफली देखेंगे India के अंदर अब ऑटोमोबाइल मार्केट की जो वैल्यू है that is around hundred billion dollar. अब इसी में आने वाले समय में आपको देखने को मिल रहा है 2027 तक it will rise up to 160 billion dollar, मतलब तकरीबन तकरीबन eight one, eight point one percent का यहां पर आपको इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है इस मार्केट के अंदर। अब अगर नए व्हीकल्स आपके रजिस्टर होंगे तो उसका डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेस पड़ेगा, इसका डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेस पड़ेगा पोल्यूशन के ऊपर। अब इसको ऑथर किस तरह से समझाते हैं, देखिए ऑथर इसे कहते हैं कि आप एक चीज समझिए, अगर आप व्हीकल्स खासकर प्राइवेट व्हीकल्स ज्यादा यूज करेंगे तो इससे क्या होगा, आपको रोड्स को चौड़ा करना पड़ेगा सिटीज में। Do you agree with this? If there is a congestion means there is traffic jam, बहुत ज्यादा ट्रैफिक जैम रहने लग गया किसी एरिया में, लोग कंप्लेन कर रहे हैं, तो ultimately what we have to do is we have to broader the roads. अब अगर रोड्स को ब्रॉड करेंगे तो इससे फर्क क्या पड़ेगा, कहते हैं जी जो ग्रीन एरिया है सिटीज के अंदर that will reduce. Do you agree with this? हाँ जी, अगर किसी एरिया में बहुत ज्यादा व्हीकल्स को आप बेच रहे हैं, बेच रहे हैं तो बहुत सारे व्हीकल्स सड़क पे उतरेंगे, सड़क पे जब वो व्हीकल उतरेंगे तो उसके लिए आपको रोड चौड़े करने पड़ेंगे। अब रोड चौड़े करने का मतलब यहां पर यह है कि आपको ग्रीन एरिया को कट शॉर्ट करना पड़ेगा। तो पहली चीज तो यहां, अब जब आप ग्रीन एरिया को कट शॉर्ट करेंगे तो यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, डिफॉरेस्टेशन। मींस यहां पर पेड़ों को आप काटोगे, पेड़ों को जब आप काटोगे तो उससे आप ये बताइए अर्बन एरिया में एयर क्वालिटी के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, the impact will be negative. तो यहां पर सबसे पहली बात तो यह कह दी जाती है। फिर बहुत से अगर आप व्हीकल्स देखें they are fossil fuel based, ये इस editorial में नहीं लिखा हुआ बट आप इस बात को समझें, फॉसिल फ्यूल बेस्ड है जहां पर आप किसका इस्तेमाल करते हैं, डीजल या पेट्रोल का। अब इन डीजल और पेट्रोल व्हीकल से बहुत से पोल्यूटेंट रिलीज होते हैं।
और ये भी पोल्यूशन करते हैं, और ये भी पोल्यूशन करते हैं। तो ये सेकंड चीज आ गई। पहली चीज तो ये आ गई कि भाई आपको रोड को चौड़ा करना पड़ेगा ट्रैफिक को मैनेज करने के लिए। अब जितना भी ट्रैफिक जाम होगा, क्योंकि देखिए आप ये समझ के चलें कि व्हीकल इंक्रीज हो रहे हैं तो ट्रैफिक लगेगा ही लगेगा। अब ट्रैफिक जाम लगेगा ही लगेगा, तो उस केस में यहां पर आप ये मान के चलें कि जो आपके जो एरिया है वहां पर फ्यूल कंजम्पशन इंक्रीज होगी, व्हीकल की एफिशिएंसी डिक्रीज होगी, जितना फ्यूल ज्यादा लगेगा उतना ज्यादा पोल्यूशन आप रिलीज करेंगे। तो ये दूसरा रीजन आ जाता है। तो ये अर्बन प्लानिंग का सबसे पहला पार्ट है जहां पर आप सबसे पहली प्रॉब्लम देखते हैं कि भाई प्राइवेट व्हीकल्स बहुत ज्यादा इंक्रीज हो रहे हैं बिकॉज गवर्नमेंट ट्रांसपोर्टेशन अच्छा काम नहीं कर रहा है। अब इसको ठीक करने के लिए क्या सोल्यूशन दिया गया? तो सोल्यूशन यहां पर यह दिया गया कि ऑलमोस्ट वी रिक्वायर 10 लाख बसेस, 10 लाख बसेस की हमें रिक्वायरमेंट है। अगर इसे हम फुलफिल करते हैं तो कहीं ना कहीं हम अर्बन एरियाज में ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर को पब्लिक ड्रिवन कर सकते हैं, जहां पर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सप्लाई एंड डिमांड उनको मैच कर पाएंगे। तो पहला सोल्यूशन तो यहां पर यही दिया जाता है कि आपको पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन इंक्रीज करना होगा। पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन को इंक्रीज करने के लिए एटलीस्ट वी रिक्वायर 10 लाख बसेस, एटलीस्ट 10 लाख बसेस की हमारे को रिक्वायरमेंट रहेगी। अब पहली प्रॉब्लम समझ में आ गई कि अर्बन एरिया में ये प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम के बारे में बात करते हैं। अर्बन एरिया में यू फ्रिक्वेंटली सी कंस्ट्रक्शंस। अब कहीं पर घर को डिमोलिश किया जा रहा है, डिमोलिश करेंगे तब भी डस्ट आएगी। If we talk about construction चल रही है तो वहां पर रेता बजरी पड़ा होता है, हवा चलती है, उससे भी डस्ट निकलती है। तो कहीं ना कहीं जब हम बात कर रहे हैं अर्बन कंस्ट्रक्शन की, तो इससे सबसे ज्यादा आपका पर्टिकुलेट मैटर 2.5 एंड पर्टिकुलेट मैटर 10 रिलीज होता है। बिकॉज जो ये जो डस्ट पार्टिकल्स हैं इनका साइज इस रेंज में आता है एंड ये डायरेक्टली लंग्स के ऊपर इंपैक्ट करते हैं। तो हमें यहां पर क्या चाहिए? हमें यहां पर कंस्ट्रक्शन के अंदर कुछ चेंजेस करने होंगे जिससे, जिससे जो ये डस्ट पार्टिकल्स हैं इनकी जो अमाउंट है इसको हम कम कर सके। Because we always talk about कि पेडी फार्म की बर्निंग हो रही है, इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है, बट प्रॉब्लम तो ये भी है 10 टू 20% कोटा तो आपका कंस्ट्रक्शन वर्क का भी आता है। बिकॉज अर्बन एरियाज में आप कंटिन्यूसली देखेंगे there will be a new building constructing, every, uh, corner में आपको दिखेगा कि कोई ना कोई नई बिल्डिंग बन रही है, साथ के साथ कहीं रोड बन रहे हैं, कहीं फ्लाईओवर बन रहे हैं, कहीं मेट्रो की कंस्ट्रक्शन चल रही है, कहीं कुछ। तो ये सभी कंस्ट्रक्शन जो चल रही है, बिकॉज इंडिया में क्या होता है कि नीचे जमीन में मिट्टी जो है वो ऐसी पड़ी रहती है और धूल मिट्टी चली जा रही है। आपने एक पेंट की एड देखी होगी जिसमें घर के ऊपर पेंट की बात करता है कि भाई इंडिया कंस्ट्रक्ट हो रहा है तो ये पेंट तो ऐसे ही चलता रहेगा, इसके ऊपर धूल मिट्टी टिकेगी नहीं। बट द थिंग इज ये धूल मिट्टी हमारे लंग्स के ऊपर तो टिकती है, उससे तो प्रॉब्लम एक क्रिएट होती है। तो हमें यहां पर कुछ वायबल सोल्यूशन देखने होंगे कंस्ट्रक्शन के लिए भी।
जो major one of the problem है कि भाई कंस्ट्रक्शन वर्क में आपको पर्टिकुलर मैटर्स आपके रिलीज होते हैं, उसको कंट्रोल करने की हमारे को जरूरत पड़ेगी। तो यहां पर दूसरी चीज रफली टेन परसेंट आप ये कहें एनसीआर एरिया में एयर क्वालिटी को डिप्लीट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल ये भी है। अब इसके लिए और क्या चीजें कही गई हैं, देखिए अगर हम बात करते हैं <clears throat> जैसे कि मैंने आपको कहा टेन परसेंट, सिक्सटी परसेंट ये है, उसके अलावा छोटी मोटी जो प्रॉब्लम्स आती हैं लाइक जो इन प्रॉब्लम्स को बढ़ाती है, जैसे seventy percent is problem from these two areas, construction plus urban transportation. Rest of the thing is जैसे पैडी स्ट्रॉ बर्निंग। अब ये जो प्रॉब्लम है ये उस प्रॉब्लम को इन्हांस करती है, इंक्रीज करती है जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है आपकी। देखो एयर क्वालिटी तो ऑलवेज आपकी यहां पर आप देखेंगे पुअर ही रहती है, बट द थिंग इज यहां पर ये जो पैडी और स्ट्रॉ बर्निंग है इस चीज को कहीं ना कहीं लाइक और इंक्रीज करती है, इन्हांस करती है प्रॉब्लम को। तो इसके लिए जैसे आप हैप्पी सीडर जैसी मशीन्स को प्रमोट कर सकते हैं। आप यहां पर जैसे कुछ इंडस्ट्रीज होती है, जैसे आपको गत्ता मेकिंग इंडस्ट्री पता हो, तो गत्ता मेकिंग इंडस्ट्री में ये जो आपकी स्ट्रॉ है, स्टबल है, it can be used as a like आप रॉ मटेरियल की तरह इसे यूज कर सकते हैं, तो वहां पर आप इंडस्ट्रीज में इसे प्रमोट कर सकते हैं। आप को फायरिंग में, जैसे लाइक थर्मल पावर प्लांट है, वहां पर हम कोल की बर्निंग करते हैं, तो को फायरिंग में भी आप इन स्टबल का यूज कर सकते हैं। तो these are just one of the like आप ऑप्शंस हैं जिसके थ्रू आप इस एयर क्वालिटी को मेंटेन कर पाएंगे इस एरिया में। तो यहां पर यह कहा जाता है कि भाई whenever we planning for urban area we have to maintain certain things. कैसे? जैसे अर्बन एरिया में हमें सबसे पहले ग्रीन एरिया को मेंटेन करने की जरूरत है। मींस जो आपके जैसे प्लांट्स हैं, पार्क्स हैं, इनको मेंटेन करने की जरूरत है, सबसे पहले तो ये कहा जाता है। दूसरी चीज, जैसे आप कई एरियाज में देखते हैं कि देयर इज लाइक वीक में कोई एक ऐसा दिन होता है, वीक में कुछ वीक डेज में कोई एक ऐसा दिन होता है जिसमें नो व्हीकल डे हम इंश्योर कर सकें कि जैसे जहां पर आप ये मान के चलें कि मेरे यहाँ पर एमपी होते हैं, एमपी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो फेमस पर्सनालिटीज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक दो पर्सन यहाँ पर रहते हैं, जैसे आयुष्मान खुराना हो गया, युवराज सिंह हो गए, तो जैसे ये लोग यहाँ पर रहते हैं तो दे प्रमोट कि भाई हम उस दिन अपने साइकिल पे जाएं या पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल करें, तो उस चीज़ को यहाँ पर हम प्रमोट कर सकते हैं। तो मतलब एटलीस्ट वीक में एक दिन को अगर हम नो व्हीकल डेज करें तो उससे कहीं ना कहीं थोड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है, क्योंकि लाइक इससे कहीं ना कहीं आप एक सस्टेनेबल लाइवली लाइक लाइफस्टाइल की तरफ आप अपने स्टेट को प्रमोट कर रहे हैं। दूसरी तरफ हम और क्या कर सकते हैं, हम यहां पर ऑड इवन स्कीम को इंप्लीमेंट कर सकते हैं।
ये तो आपको पता ही है, है क्या। फिर साथ के साथ कंजेशन टेस्ट टैक्स। अब मान लीजिए जब आपको लग, पता है कि like when we talk about Diwali, Diwali season में there will be a lot of traffic, people moving in their cars, तो इन समय पे हम कंजेशन टेस्ट, टैक्स लगा सकते हैं where parking rate goes exponentially high, so that we can discourage the people from using their personal vehicles. भाई जब भी आपको ऐसा लगे कि भाई पीक आवर में, जैसे फॉर एग्जांपल 9 टू 10 के बीच में अगर कोई अपनी कार लेके जा रहा है और उसे वहां पर कहीं पार्किंग चाहिए, पीक आवर मतलब 5 से 6 बजे के बीच में कोई कार लेके जा रहा है, वहां पर कहीं उसे पार्किंग चाहिए, तो एट दैट वेरी मोमेंट हम अपने जो चार्जेस हैं, टैक्सेस हैं, जो लाइक आप कलेक्ट कर रहे हैं, आप उनको इंक्रीज कर दीजिए। तो ये कुछ चीजें हैं जहां से आप एक्चुअल में अर्बन एरिया में चेंजेस लेके आ सकते हैं। उसके अलावा जैसे यहां पर कहा जाता है कि आप पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर तो फोकस करें, साथ के साथ जैसे पैदल चलने वालों के जो रास्ता है आप उसके अंदर भी थोड़ा चेंजेस ला सकते हैं, साथ के साथ बाईसाइकिल ट्रैक्स वगैरह बना सकते हैं so that we can promote bicycles. और यहां पर हमें कुछ और चीजों के ऊपर भी फोकस करना होगा, जहां पर हमें गवर्नेंस के ऊपर फोकस करना होगा, क्योंकि देखिए हमारी गवर्नेंस में अभी तक क्या है, वी ओनली केयर अबाउट जब एयर क्वालिटी के बारे में, जब आपकी एयर क्वालिटी ऑलरेडी डिपिक्ट हो चुकी होती है। वी हैव टू इंश्योर कि अगर हम देखो, एक, एक, एक आपको एग्जांपल देता हूं, एक एपिक है that is energy policy institute at Chicago. इसके अकॉर्डिंगली वर्ल्ड की 50 मोस्ट पोल्यूटेड कंट्रीज सिटीज में से 30 जो हैं that is only in India. 30 most polluted cities are only in India. और इसमें कोई बहुत अच्छा हम नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं? बिकॉज हम एक कंक्रीट प्लान लेके नहीं चल रहे हैं। जब प्रॉब्लम आती है उसको एड्रेस करने के लिए उसी टाइम हम एक्ट करते हैं। That is not the right way. हमें कहीं ना कहीं एक ब्रॉड पॉलिसी फ्रेमवर्क पहले से ही क्रिएट करना होगा, तो उसके ऊपर हमारे को फोकस करना होगा। Because in Indian city if you are living in Delhi, Mumbai, any of the cities like this, तो आप ये मान के चलें कि ऑन एन एवरेज 5.3 ईयर्स, अगर 65 साल हमारे यहां पर ऑन एन एवरेज एक इंसान जीता है फिफ्टी, सिक्सटी फाइव ईयर्स, तो उसके 5.3 ईयर्स तो इन पोल्यूशन के कारण ही कम हो जाएंगे। एंड स्पेशली अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपकी जिंदगी के 10 साल कम हो जाएंगे। मतलब 65 साल जीता था कोई इंसान तो अप्रॉक्सीमेटली यहां पर यह कहा जा रहा है कि 10 से 12 साल कम हो जाएंगे, तो ये 53 ईयर्स से 55 ईयर्स के बीच में कहीं इसका सर्वाइवल रहेगा। इससे लोगों की आंखों में इरिटेशन, लंग्स में प्रॉब्लम, अस्थमा, कार्ड-, कार्डियक अरेस्ट वगैरह ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं और जो कभी रिवर्स नहीं हो सकती। तो यहां पर हमें जो लाइक, कॉमन्स हैं, कॉमन गुड्स, उनको प्रोटेक्ट करने की जरूरत है। जैसे अर्बन कॉमन्स में क्या आ जाते हैं, आपके पॉन्ड्स होते हैं, पार्क्स होते हैं, लाइक ग्रीन एरियाज होते हैं। हमें उन सभी एरिया को मेंटेन करना होगा। एंड इसमें अर्बन कम्युनिटी मींस लोकल लोगों का participation is must. When we talk about local community, they have to protect, nurture and expand them.
मतलब ये जो अर्बन एरियाज में मैं पार्क की बात कर रहा हूं, उसको कैसे मेंटेन करना है, उसे कैसे डिग्निफाइड रखना है, उस ये काम सिर्फ लोकल गवर्नमेंट कर सकती है और कोई नहीं। साथ के साथ हमें कोशिश ये करनी होगी अर्बन एरिया, जैसे for example if this is your city, इसके आसपास हम एक ग्रीन बेल्ट डेवलप कर सके। ये ग्रीन बेल्ट क्या करेगा, इस सिटी के लिए लंग्स का काम करेगा। इफ दैट मैट बी, अगर पाँच किलोमीटर स्क्वायर का एरिया हम यहां पर इसके आसपास ग्रीन बेल्ट डेवलप करते हैं तो एयर पोल्यूशन लेवल कहीं ना कहीं हम बहुत हद तक कम कर पाएंगे। तो यहां हमें गवर्नेंस के अंदर सुधार लाने की जरूरत है, जहां पर हम कॉस्मेटिक के ऊपर तो अभी हाल फिलहाल के ऊपर तो वर्क करें ही, बट उसके साथ साथ इन फ्यूचर हमें कैसे और बेटर इस चीज को कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ग्रेडेड एक्शन प्लान है, दिल्ली के लिए है, बट बाकी सिटीज में इसका कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं है, तो हम बाकी सिटीज में भी ऐसे कुछ प्लान डिजाइन कर सके, लोकल बॉडीज को साथ में लेके, लोकल प्लेयर्स को साथ में लेके, that will be very fruitful. यहां पर इस editorial में आपको कोई डाउट है? Use of environment friendly fire cracker during special occasions like Diwali. चलो, like Janvi, I do agree with this, but क्या फायर क्रैकर इटसेल्फ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है? फायर क्रैकर सिर्फ साल में एक बार ही आते हैं, लाइक दिवाली पे लोग फोड़ते हैं, बट आप न्यू ईयर पे देखिए, आप चलो छोड़ो, फायर क्रैकर से लोगों को सबको प्रॉब्लम है। हम, मैं ये कहता हूं कि लोगों को फायर क्रैकर फोड़ना ही नहीं चाहिए, but what about Ukraine? Ukraine में जो क्राइसिस चल रहे हैं वहां पर तो आप जितने एक साल में पटाखे नहीं फोड़ते उससे ज्यादा तो वहां पर एक दिन में वहां पर ये काम चल रहा है। वी टॉक अबाउट ये जो ग्लोबल वार्मिंग है सबके बारे में हम बात करते हैं, but what about these areas? ये जो आपको इसराइल में दिखाई दे रहा है, ये जो गाजा स्ट्रिप में अटैक चल रहे हैं, आप दुनिया में हर जगह देखेंगे हर जगह बमबारी चल रही है। Nobody cares to talk about that कि इसको भी तो रोकने की जरूरत है, ये भी तो जरूरत है। मैं ये कहता हूं क्रैकर फोड़ना अच्छी बात नहीं है, but at the same time responsibility सिर्फ एक क्रैकर फोड़ने से बंद करने से लाइक आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं होती है। आपको उसके बियॉन्ड जाना पड़ेगा, आपको उसके बियॉन्ड जाना पड़ेगा। If you don't move beyond that, वो अपने लिए प्रॉब्लम रहेगा। चलो ठीक है जी, यहां तक आप बात समझ गए, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, बचपन में आप में से कितने लोगों ने ऐसा किया है, जैसे मैंने एक आध बार किया है, आपने अपने दोस्त की नोटबुक पे उसका नाम काट के अपना नाम लिख के मैडम को कॉपी दिखा दी हो, कभी ऐसा किया है कि आपने अपने दोस्त की बुक के ऊपर लाइक जैसे फॉर एग्जांपल एक नोटबुक है, नोटबुक के ऊपर स्टिकर अपना लगाकर और आपने चेक करवा दी हो, ऐसा किया क्या आप कभी आपने?
ऐसी ही बचकानी हरकतें अपने इंडियन पॉलिटिक्स में भी चल रही हैं। फॉर एग्जाम्पल प्रधानमंत्री आवास योजना इज अ सेंट्रल स्कीम जिसमें द लाइक अगर हम ग्रामीण कंपोनेंट की बात करें, there is a ratio of 60-40, 60% money will be provided by the central government and 40% money will be provided by the state government. अगर आप हिली एरिया में रह रहे हैं तो 90-10 का रेशियो है, जहां पर 90% money will be provided by the central government and 10% money will be provided by the state government. Under the scheme basically जो सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा पैसा दे रहा है तो दे विल मार्केट देमसेल्फ। अब, अब चूंकि सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा दे रहा है भाई, उसको लग रहा है कि भाई मुझे मार्केटिंग अपनी करनी चाहिए, है ना। तो यहां पर, यहां पर सेम जो हम बचपन में क्या करते थे, ऐसा ही एक काम किया है वेस्ट बंगाल और तेलंगाना गवर्नमेंट ने, आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने। इन दोनों ने क्या किया, सेंटर की स्कीम थी प्रधानमंत्री आवास योजना, इन्होंने नाम चेंज कर दिया प्रधानमंत्री आवास योजना वाई एस आर, अपनी पार्टी का नाम डाल दिया। अब इसके लिए पैसा सेंटर दे रहा है, सेंटर कहता है कि भाई लाइक ये क्या चल रहा है भाई, व्हाट्स दिस, आप मेरे, मेरा काम आप अपने नाम पे कैसे बेच सकते हो। दूसरी चीज, अगर आप बात करें वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट की, तो इन्होंने तो एक कदम आगे बढ़ते हुए यहां पर बंगाल आवास योजना ही इसका नाम कर दिया, although the funding was provided by the central government. तो सेंट्रल गवर्नमेंट कहता इट्स नॉट डन, आप एक काम कीजिए, आपको 4000 करोड़ इसका मिलना था प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का, we will not provide that fund to you anymore. Bengal की बात करें तो 2022 से इनको पैसा दिया ही नहीं गया इस स्कीम के under, because they are renaming the schemes on behalf of them, जबकि पैसा इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही थी। तो यहां पर हमारे लिए ये प्रधानमंत्री आवास योजना के बारे में जानना थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। द स्कीम स्टार्टेड इन 2016, 2016 में हाउसिंग फॉर ऑल स्कीम के अंडर, जहां पर हमारे दो कंपोनेंट है, एक अर्बन एरिया में we will provide housing and दूसरा ग्रामीण एरिया में we will provide housing. Urban area में मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, वेयर एज रूरल एरियाज में ministry of rural development will be taking all the initiatives. अब यहां पर बेसिक अम्यूनिटीज के साथ एक पक्का घर प्रोवाइड करने की बात कर रहे हैं to each and everyone. Special focus will be given to the minorities, S C S T communities, those जो बॉन्डेड लेबर से हमने जो विक्टिम्स बचाए हैं वो उनसे बचाने की बात, उन, उनको प्रोवाइड करने की बात करते हैं हम। फिर जो लाइक दिव्यांगजन हैं उनको प्रोवाइड करने की बात करते हैं हम। एक्स सर्विसमैन हैं इनको भी हाउस होल्ड, पक्का हाउस होल्ड प्रोवाइड, प्रोवाइड करने की बात की जाती है। अब इसमें कंपोनेंट ये कहता है कि भाई आप अगर हिली एरिया में रहते हैं तो government will provide you money in between 75,000 to 1.3 lakh rupees, depending upon किस लोकेशन पे, किस तरह के ट्रेन पे आपका घर कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं आप। दूसरी चीज, अगर आप प्लेन एरिया में रह रहे हैं तो यहां पर आपको 70 से 1.25 लाख।
इतना पैसा 1.2 लाख रुपीस इतना प्रोवाइड किया जाएगा for your construction of home. अब बेसिक अम्यूनिटीज में क्या क्या आते हैं? It should contain a kitchen, bathroom हो, एंड लाइक, uh, आप ये कह सकते हैं कि ये बेसिक अम्यूनिटीज में आते हैं। तो that we have to do in this part. तो यहाँ पर इस स्कीम के बारे में आपको इतना ही याद रखना था। ऑल्दो 2022 तक ये स्कीम इंप्लीमेंट होनी थी, but because of certain reasons COVID nineteen वगैरह आ गया, तो स्कीम को थोड़े टाइम के लिए और एक्सटेंड कर दिया गया है। तो these are the things that you have to remember in this particular scheme. I hope आपको इस स्कीम के बारे में और न्यूज़ के कंटेक्स्ट के बारे में समझ में आ गया हो। दूसरी तीसरी क्लास के बच्चे जब हम हुआ करते थे तब ऐसी चीज़ें हम करते थे, एक दूसरे के रजिस्टर के ऊपर स्टिकर लगाकर नोटबुक चेक कराया करते थे, बट नो लॉन्गर अब इस चीज़ को हम पार्टिसिपेट नहीं करते किसी तरह से। ये यस ऐसा ही समझ लो, ये बैक बेंचर्स ही हैं जो एक दूसरे को आँखें दिखा के एंड लाइक मैं आपको एक बात बताता हूँ, जनता बहुत भोली भाली है, उन्हें पता ही नहीं होता गवर्नमेंट की ऐसी कोई स्कीम भी चल रही है। अगर मैं ये कहूँ ना, जैसे मैं किसी को स्कीम का बेनिफिट दिला दूँ सरकार से, और मैं ये कहूँ कि ये स्कीम के लिए मतलब इसके लिए पैसा मैंने दिए, जो रूरल एरियाज में लोग रह रहे हैं जिनको सरकार का कुछ ज़्यादा पता भी नहीं है, वो लोग यही सोचेंगे कि ये भगवान, ये बंदा भगवान है, हमारा माई बाप है, इसने हमारे को ये पैसा दिया है। तो that's the condition of this country right now. तो यहाँ पर इस चीज़ को हम समझते हैं। अब अगले आर्टिकल को देखते हैं। अब देखो, Bhutan is a landlocked country between China and India, and it's like कि भूटान बहुत ज़्यादा तरीकों से दोनों कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट भी है। Bhutan is also a close ally to us, हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, friends forever, best friend forever. But ये बेस्ट फ्रेंड ना कई बार बीच बीच में कुछ ऐसी चीज़ें कर देता है विच रेजेस इंडियाज कंसर्न। अब ऐसा होता है ना कि जब आपका दोस्त कभी भी मुसीबत में होता है आप उसके बचाने चले जाते हैं। अब जैसे डोकलाम में Bhutan was in trouble and we stood for them, but right now what Bhutan is doing is just like a back stabbing. क्यों? क्योंकि चाइना के साथ ये अपने बॉर्डर एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं, मतलब बॉर्डर डिलिमिटेशन इनका लाइक एक प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है बीजिंग के साथ, and in which will we have a concern कि सिलीगुड़ी पास के बहुत ज़्यादा नज़दीक अगर चाइना आ जाता है तो it can be a choking point for north eastern जो पार्ट है हमारा, उसकी connectivity rest of the India से। तो दैट्स वाई यहाँ पर हम ये समझ रहे हैं कि हमारे लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एंड अब यहाँ पर भूटान भी इस चीज़ को समझता है, ही, ही टोटली एग्री। अब ऐसा होता है ना, जैसे आपका फ्रेंड एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में, आपको पता है कि भाई वो सामने वाला बंदा गलत है, आप अपने दोस्त को एक या दो बार समझाएँगे, उसके बाद आप उसको नहीं समझाएँगे कि ठीक है यार पढ़ने दे कुएँ में, जब ठोकर लगेगी तब संभाल लेंगे, ऐसा होता है ना। तो सेम इंडिया इज सेइंग कि दैट पब्लिकली वी वी नेवर, हमने कोई कमेंट किया ही नहीं इस तरह की, जो भी इनके प्रोजेक्ट्स वगैरह चल रहे हैं या जो भी इनकी डिलिमिटेशन, अ, एक्टिविटीज चल रही हैं, उसके लिए हम कभी भी कोई एक्ट या आप ये कह सकते हैं कमेंट हमारी तरफ से नहीं आया। अब यहां पर एक चीज आती है, कहते हैं कि भाई भूटान अभी चाहता है कि इंडिया के साथ भी वो अपने रिलेशनशिप खराब ना करे, तो इस वजह से इनके जो किंग हैं वो भारत के विजिट पे आए, जहां पर भारत और भूटान के बीच में पहला रेल लिंक जो हम एस्टैब्लिश कर रहे हैं 57 किलोमीटर का, उसके बारे में बात चल रही है। This like railway link will be connecting Kojara, Kokrajhar and Gelephu, इन दो एरिया को ये कनेक्ट करेगा। अब यहां जो गिलिपू एरिया है इसके आसपास जो भूटान है वो एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी बना रहा है। तो दैट्स वाई इंडिया में मुंबई में आके they want to promote that also. कहते हैं जो ये हम स्पेशल इकोनॉमिक जोन बना रहे हैं, it it will have cultural impact of like Bhutan as well, कि भाई कल्चर का क्या इंपैक्ट होगा यहाँ पे। तो कहते हैं कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट को हमेशा प्रमोट करते हैं, तो वी विल ट्राई फोकस कि यहाँ पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन में हम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के ऊपर तो फोकस कर रहे हैं, बट इन्वायरमेंट को किसी भी तरह से हम पीछे नहीं छोड़ना चाहते हैं। तो it will have a unique uniquely Bhutanese characteristics, जैसे यहाँ पर कल्चरल और स्पिरिचुअल वैल्यूज जो होंगी उसको यहाँ पर इनकलकेट किया जाएगा, एनवायरमेंटल सस्टेनेबल बिजनेसेस के ऊपर फोकस किया जाएगा, हाई टेक इनोवेशन के ऊपर फोकस किया जाएगा, सो दैट भूटान के लोगों को वहां पर रोजगार प्रोवाइड कर सके हम। अब यहां पर ये रोजगार के बारे में बात क्यों कर रहे हैं? बिकॉज अपॉर्चुनिटीज जो हैं भूटान के लोगों के पास वो मिनिमम सी हैं। They do not have that much industries और लाइक बहुत कम कंट्रीज ऐसी हैं दुनिया में जो कार्बन न्यूट्रल है, तो भूटान उनमें से एक है। तो भूटान कहता है कि यार हम अपने कल्चर के साथ छेड़छाड़ भी नहीं करना चाहते हैं, वी डू नॉट वांट कि जो हमारी सिम्बायोटिक रिलेशन है नेचर के साथ हम उसको डिस्प्लेस भी नहीं करना चाहते हैं, बट ऑल टुगेदर हम ग्रो भी करना चाहते हैं सो दैट लोगों को पैसा भी मिले। क्योंकि देखो अल्टीमेटली एनवायरनमेंट वगैरह के बारे में हम सब बात करते हैं, बट अल्टीमेटली घर तो चलता किससे है? पैसे से। भूख लगती है तो पैसे से ही रोटी आती, तो ये चीज भूटान भी समझता है। अब यहां पर भूटान और इंडिया के बारे में अगर रिलेशन के बारे में बात करें तो we been close friend ally since ages. कब से? कहते जी सबसे पहले बुद्धिज्म को हमने ही यहाँ पर प्रमोट किया था, तो दैट्स वाई हमारे जो कल्चरल टाइज हैं भूटान के साथ दैट इज वेरी एंशिएंट, और हम कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि बुद्धिज्म की वजह से हम एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं। If we talk about economic partnership तो आपको वहां पर समझना होगा Bhutan is totally dependent upon us. Why I am saying this? Because हम भूटान के सबसे बड़े ट्रेड पार्टनर हैं। भूटान का जितना भी एक्सपोर्ट होता है वो इंडिया में आता है। सेकंड थिंग, भूटान में अगर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स को स्टार्ट किया जाता है तो उसमें भी investment is coming from Indian companies. तो इस वजह से ये भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी भूटान हमें बेचता भी है वो भी जनरेट कहीं ना कहीं हम ही करके देते हैं उसे। थर्ड थिंग, फाइनेंशियल असिस्टेंस। जैसे आपको पता होगा श्रीलंका को हमने फाइनेंशियल असिस्टेंस दिए, ऐसे ही हम line of credit and financial assistance Bhutan को भी टाइम टू टाइम देते रहते हैं, सो दैट उनकी जो इकॉनमी है वो ठीक ठाक चलती रहे। फिर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर स्ट्रैटेजिक पार्टनर क्यों है, स्ट्रैटेजिक पार्टनर इसलिए है because it's a buffer state between India and China. अगर चाइना के कंट्रोल में ये रहेगा तो इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में कहीं ना कहीं हमारे को कंसर्न्स देखने को मिलते हैं, दैट इज कहीं ना कहीं हमारी इंटरनल सिक्योरिटी के ऊपर एक डीप डेंट पड़ सकता है। तो that's why strategically Bhutan is very important. And even Bhutan में हम बॉर्डर का इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप करते हैं so that in future if we require them to stand with us, वो जो आप भूटान को कह रहे हैं कि भाई, अ, चाइना के साथ लगा हुआ है, उस बॉर्डर एरिया में अगर हम बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे तो it will be very crucial for us for near future, जहां पर अगर हमारा कोई चाइना के साथ बड़ा टसल होता है तो उस समय हम उसे यूटिलाइज कर सकें। लास्ट में यहाँ पर यह कहा जाता है कि रिन्यूएबल एनर्जी की फील्ड में we are investing huge in Bhutan as well as sustainable tourism को भी हम वहां पर प्रमोट करते हैं। तो these are the things that you have to remember about India Bhutan relationship. Historically, these are the things. Right now, they are focusing upon a rail link project जो कि काको, अ, कोकरा झाख, अ, झाख, झखर, कोकरा झाखर और गेलुपू के बीच में है। गेलुपू में they are establishing a special economic zone, तो जहां पर इंडस्ट्रीज वगैरह को प्रमोट करने के लिए they are focusing upon India से इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट कर सके। तो these are the things that you have to remember in this particular article. Now let's talk about Financial Action Task Force. It is an organization which was established in 1989. अब 1989 में इसको एस्टैब्लिश करते टाइम हमने इसे मैंडेट दिया that you have to control money laundering in the world. Money laundering क्या होता है? फॉर एग्जांपल मान लीजिए a person A is having black money. Black money is unaccounted money जिसके ऊपर किसी ने टैक्स पे नहीं किया हो। Means a person is having black money, uh, like, uh, on which he has not paid a tax, or even cer-, in certain scenario we can say कि ऐसी मनी जो इलीगल बिजनेस से आई हो। तो ये पर्सन है जिसके पास कुछ इलीगल मनी है। अब now what he do is, ये किसी पर्सन बी को ये पैसा देता है, ये पर्सन बी इसे कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के थ्रू मूव करके इसे वाइट में कन्वर्ट कर देता है। मींस फॉर एग्जांपल आप यहां से पैसा, जैसे आपने, मैंने एक एग्जांपल पहले भी दिया था, if you have seen a Rajinikanth movie Shivaji the boss, उसमें शिवाजी क्या करता है, जो पॉलिटिशियंस होते हैं उनकी ब्लैक मनी को इकट्ठा करता है, इकट्ठा करके हवाला के थ्रू पैसे को यूएसए भेजता है, यूएसए में अपने फ्रेंड्स को कैश में देता है, कैश में देके कहता है कि इस एनजीओ के नाम पे इस पैसे को डोनेट कर दो। तो उसने सारा पैसा वो क्या कर दिया, वाइट कर दिया, डोनेशन के थ्रू एक एनजीओ में पहुंच गया। तो this is what we called money laundering in term. यहां पर शिवाजी द बॉस ने उस मूवी में क्या किया था, मनी लॉन्ड्रिंग की थी। तो ये जो प्रोसेस है मनी लॉन्ड्रिंग, इसको रोकने के लिए 1989 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को बनाया गया था। बट मीनवाइल 2001 आता है, जहां पर आपको 9/11 जैसी बड़ी घटना होती हुई दिखाई देती है। अब यूएसए को होश आता है, दिस इज कि भाई टेरर फंडिंग को भी इसके एम्बिट में डाल देते हैं। मींस यहां पर आप 1989 में जी सेवन कंट्रीज ने इसको बनाया था पेरिस में, कहां पर? पेरिस में। और फिर यहां पर 2001 में इसकी एम्बिट में एक और चीज ऐड कर देगी, टेरर फंडिंग, कि भाई अगर किसी कंट्री में टेरर फंडिंग के कोई स्कोप देखने को मिलते हैं तो उसको भी ये जांच करेंगे। देन उसके बाद एक और डिसीजन आता है रिसेंट टाइम में, दैट इज अराउंड 2016, uh, 12, जहां पर वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन को भी इसकी एम्बिट में डाल दिया जाता है। तो these are the things that you have to remember about this organisation. अब इसकी दो लिस्ट होती हैं, one is grey list. For example if a country is not cooperating with you, जैसे आपको पता होगा बहुत टाइम तक पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में रही थी, बिकॉज यहां पर टेरर फंडिंग के लिए पाकिस्तान को अक्सर क्रिटिसाइज किया जाता था कि भाई ग्रे लिस्ट में इसलिए डाल दिया कि भाई they are not cooperating with us कि वो टेरर फंडिंग को हम रोक सकें, क्योंकि उन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दिए थे, वो रिकमेंडेशन पाकिस्तान इंप्लीमेंट नहीं कर रहा था जिससे टेरर फंडिंग रुक सके। तो यहां पर इस वजह से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल दिया। अब अगर मान लो ग्रे लिस्ट के बाद भी कंपनी, अ, कंट्री कॉपरेट नहीं कर रही है, अल्टीमेटली उसे डाल दिया जाता है ब्लैक लिस्ट में। ब्लैक लिस्ट में डालने के बाद मोस्ट ऑफ द इकोनॉमीज उसके साथ ट्रेड करना बंद कर देती है, मींस इकोनॉमिकली वो कंट्री का डाउनफॉल स्टार्ट हो जाता है, ट्रेड नहीं होगी तो रेमिटेंसेज नहीं आएगी और कोई भी मतलब रेवेन्यू नहीं आएगा। अब अगर पैसा नहीं आएगा तो कोई भी कंट्री आइसोलेटेड फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं कर सकती आज की डेट में, because they are dependent upon every other economy for one good और अदर। जैसे इंडिया की बात करें तो हम अकेले एग्जिस्ट नहीं कर सकते, बिकॉज हम क्रूड ऑयल के लिए दूसरी कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट है, गोल्ड के इंपोर्ट के लिए दूसरी कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट है, हम <coughs> कुकिंग ऑयल के लिए दूसरी कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट है, पल्सेस के लिए दूसरी कंट्री के लिए डिपेंडेंट है। तो ऐसे ही अगर ट्रेड खत्म हो गया तो मींस वो इकोनॉमी भी खत्म हो जाएगी। दूसरी चीज यहां पर कहा जाता है कि भाई अगर सैंक्शन लग गए तो उसके बाद यू हैव अ प्रॉब्लम कि आपको कहीं से लोन भी नहीं मिलेगा। आपके पास लोन, जैसे आईएमएफ आपको पता होगा, you might be aware about World Bank, तो वहां से लोन नहीं मिलेगा, ट्रेड कम हो जाएगा, इंटरनेशनल बाइकआउट हो जाएगा, एंड दैट्स वाई पूरी इकोनॉमी के ऊपर आप कह सकते हो इकोनॉमिक सैंक्शन लग जाते हैं। अब यहां पर ये न्यूज क्यों थी आई? न्यूज इसलिए आई थी 2010 में हमारा रिव्यू था, पीरियोडिक रिव्यू। अब इस साल भी हमारा पीरियोडिक रिव्यू है, and that's why Indian ministry want to participate कि भाई जो उन्होंने पहले रिकमेंडेशन दिए थे हम उनको होलिस्टिकली इंप्लीमेंट कर सकें। अब अगर हम मनी लॉन्ड्रिंग की बात करते हैं, one of the major player जो इस चीज को परफॉर्म करता है, इज लाइक कि आप ये कह सकते हैं कि हेल्प करता है इसमें, that is CA, chartered accountant, company secretary and cost and management accountant. ये तीन लोग हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग में कहीं ना कहीं एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब कर सकते हैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यही लोग हैं जो किसी भी पर्सन के जो ब्लैक मनी है उसको आप ये कह सकते हैं कि मैनेज करते हैं। तो यहां जो, अ, ये जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स थी, इसने कहा था कि भाई आपको ये अश्योर करना होगा कि ये पर्सन, ये जो इंस्टीट्यूशन है, ये रिपोर्टिंग एंटिटी की फॉर्म में है। Reporting entity in the sense जैसे बैंक है, उनको अपने कस्टमर का केवाईसी एंड ऑल डॉक्यूमेंट्स वगैरह मेंटेन करने के लिए कहा गया। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में जब भी आप जैसे पैसे जमा करा रहे हैं, विड्रॉल करा रहे हैं, तो आपको नो योर कस्टमर का फॉर्म भरना पड़ता है, आपको आधार कार्ड की डिटेल वगैरह की कॉपी वगैरह देनी पड़ती है। तो सेम वे यहां पर इनको भी इस कैटेगरी में डाल दिया गया है under prevention of money laundering act. मतलब जो पर्सन कैरी कर रहा है किसी भी तरह का डेजिग्नेटेड बिजनेस या प्रोफेशन, उसको इस कैटेगरी में डाल दिया गया है अंडर दिस एक्ट। अब यहां आपको इतना ही याद रखना था, ये इसी वजह से आपका न्यूज में था। Now let's come to the next important article. मैंने जैसा आपको कहा मे बी रशिया में इसको नाम कुछ और देते हो, Bulava. Bulava is a like missile system जो कि आपका चा-, अ, अ, रशिया ने डेवलप किया है। बैलिस्टिक मिसाइल है जो सबमरीन से इन्होंने लाइक फायर किए, टेस्ट फायर किए, एंड ये न्यूक्लियर कैपेबिलिटी के साथ है। तो दैट्स वाई अब ये कहा जा रहा है कि जो आपका न्यूक्लियर एग्रीमेंट था, जो लाइक जिसका सिग्नेटरी हुआ करता था रशिया, रशिया उससे मूव आउट कर चुका है। मीन्स जो न्यूक्लियर टेस्ट बैन ट्रीटी थी, formally Russia is not a part of that any longer, formally उसका अब पार्ट नहीं रही है Russia. Now let's come to the next important article. यहां पर वो नाम ही इंपॉर्टेंट था, Saudi Arabia Russia to continue oil cut. अब चलो इसको समझाने के लिए एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। अगर आज 100 यूनिट तेल में प्रोड्यूस कर रहा हूं, if like I am formally यहां पर मैं 100 यूनिट तेल को लाइक, uh, माइनिंग कर रहा हूं इसकी। अब डिमांड है, ये सप्लाई है, डिमांड है 100 यूनिट की, तो क्या होगा? क्या मैं ये कह सकता हूं कि प्राइस स्टेबल रहेंगे? जितनी डिमांड है उतनी ही सप्लाई हो, तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि the prices for oil will be more और less stable? But what if मैं आर्टिफिशियली एक स्कार्सिटी क्रिएट कर दूं कि मैं अपनी प्रोडक्शन यूनिट को कहूं कि भाई 5 यूनिट अब कम प्रोड्यूस करो, अभी भी डिमांड कितनी है 100 यूनिट। अब मुझे ये बताओ क्या आपको इससे प्राइस में हाइक देखने को मिलेगा?
सिनेरियो ए और बी, क्या ये दोनों सिनेरियो आपके करेक्ट हैं? यस और नो? अब अगर प्राइस में हाइक होगा, most of the transportation sector is dependent upon crude oil, तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि इकोनॉमी में क्रूड ऑयल के दाम इंक्रीज होने से विल सी इन्फ्लेशन? क्योंकि देखो ना, अगर मैं टमाटर को इधर से उधर भेज रहा हूं, उस टमाटर को इधर से उधर भेजने के लिए मुझे ट्रक्स का सहारा लेना होगा या रेलवेज के थ्रू मैं भेजूंगा। अब अगर मैं ट्रक्स या रेलवे या किसी चीज़ का इस्तेमाल कर रहा हूं तो उस केस में यहां पर अगर पेट्रोल के दाम बढ़ गए हैं तो वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इंक्रीज हुई, यानी इनपुट कॉस्ट इंक्रीज हुई और उससे इन्फ्लेशन आएगा। अब ये इन्फ्लेशन कहीं ना कहीं बहुत सारी इकोनॉमी के लिए एक सर का दर्द बन सकता है, because economies are already moving towards slow down. आपको पता होगा कोविड नाइन्टीन की रिस्ट्रिक्शन के बाद से इकोनॉमीज पूरी तरह से रिवाइव नहीं हो पाई हैं, और अगर इसी तरह से सऊदी और ये जो रशिया है ऑयल के प्राइसेस को इंक्रीज आर्टिफिशियली करेंगे तो इससे वर्ल्ड में डिप्रेशन आने के चांसेस है, इकोनॉमिक डिप्रेशन आने की चांसेस हैं। तो इस वजह से कुछ इकोनॉमीज इसके ऊपर कंसर्न रेज कर रही हैं। अब ये करा किसने? कहते जी एक ओपेक है, ओपेक और ओपेक प्लस ने मिलकर किया। व्हाट इज ओपेक? कहते हैं 1960 में एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी उन देशों के बीच में जो ऑयल को एक्सपोर्ट करते हो, मतलब एक ऐसा देश जो सब्सटेंशियल अमाउंट में ऑयल को बाहर के देशों को एक्सपोर्ट करता हो, ऐसे देश को आप ओपेक का मेंबर कह सकते हैं। 1960 के दशक में बगदाद, अ, मतलब बगदाद में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, वहां से इसकी शुरुआत हुई थी। बाद में इसका हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में बना। अब यहां पर अगर बात की जाए कौन-कौन फाउंडिंग मेंबर्स थे, तो Iran, Iraq, Kuwait, Saudi, Venezuela, ये इसके फाउंडिंग मेंबर्स थे। अभी टोटल 33 कंट्रीज इसके मेंबर हैं, जिसमें आपके Ecuador, Venezuela, Equatorial Guinea, Gabon, Angola, Republic of Congo, Nigeria, Algeria, Libya, Saudi, UAE, Qatar, Iran, Kuwait and Iraq आ जाते हैं। ये वो कंट्रीज हैं जो ओपेक के मेंबर हैं। सॉरी, इन टोटल 14 देश इसके मेंबर हैं। When we talk about OPEC plus, OPEC plus means इस ओपेक के अलावा और भी कुछ ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं जो एक्सपोर्ट करती हैं and we want to include them as well. तो इसमें कुछ कंट्रीज आ जाती हैं जैसे Russia, Malaysia, Russia, Malaysia, Mexico, Oman, South Sudan, Sudan, Kazakhstan, Brunei and आपका बहरीन एंड अल्जीरिया, अजरबैजान सॉरी। तो दीज आर द कंट्रीज जो इनको आप ये कह सकते हो कि जो ओपेक प्लस में आती हैं। जनरली 90% ऑफ द ऑयल सप्लाई इन्हीं देशों के थ्रू होती है एंड अगर ये ऑयल के प्रोडक्शन को कट करते हैं तो इससे सभी इकोनॉमी के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट आता है। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में आपको इतना ही समझना था, बिकॉज अभी के लिए आप ये मान के चले सऊदी ने वॉलंटरली आप ये कह सकते हैं दस, एक million barrel per day production level को कम करने की घोषणा की है। And same goes with the Moscow जिसने तीन लाख बैरल को कम करने की घोषणा की है। That's a trouble for the all the economies. एक तरह से आप ये कह सकते हो कि आने वाले समय में इन्फ्लेशन और ज़्यादा शूट कर सकते हैं। Now let's talk about Zika. Zika is a kind of mosquito borne viral disease, जिसे आप ये कह सकते हैं कि फिल्वी वायरस जो है इसके कारण ये बीमारी होती है। Although the symptoms are not that much big, आप देखेंगे जिस पर्सन को जीका हुआ है उसको हल्का सा बुखार आएगा, थोड़े बहुत बॉडी में जॉइंट में पेन्स हो सकते हैं, रैशेस हो सकते हैं, ये नॉर्मल से सिम्टम आपको देखने को मिलते हैं। एक्सट्रीम सर्कमस्टांसेस में 2015 से 18 के बीच में यहाँ पर एक आपको केस देखने को मिलता, मिला था माइक्रोसेफेली का। माइक्रोसेफेली मतलब जो प्रेग्नेंट वुमेन्स थी उनके जो बच्चे थे उनका सर उनके धड़ के मुकाबले में काफी छोटा रह गया था, जिसे साइंटिफिक टर्म में कहा गया था माइक्रोसेफेली। तो ये 2016 के टाइम पे डब्ल्यू एच ओ ने इंटरनेशनल कंसर्न के नाम पे भी रजिस्टर किया था। Means it's a kind of problem जो उस समय बहुत ज़्यादा इंपैक्ट की थी लैटिन अमेरिकन कंट्रीज और अमेरिका वाले जो कॉन्टिनेंट है वहां पे। अब यहां पर कहा जाता है Zika virus, if you talk about 1949 में इसके स्ट्रेन को मोंकी से हमने अलग किया था, इन दी अफ्रीकन जंगल में किया था, जीका फॉरेस्ट जिसका नाम है, जो कि युगांडा में लोकेटेड है। जो कि कहां पर लोकेटेड है? युगांडा में लोकेटेड है। अब वहां पर इसको आइसोलेट किया 1949 में और आप 47 में, उसके तुरंत ही पांच साल बाद आप देखते हैं 52 में युगांडा में और तंजानिया में पहला जीका वायरस का केस रजिस्टर होता है। मीन्स आफत तो हम खुद ही घर लेके आए थे। अब जब यहां पर इसके स्ट्रेन को अलग किया गया एंड और अभी 2007 के आसपास इसके ऊपर स्टडीज वगैरह कंडक्ट की गई, जिसमें यह पता लगा कि इसमें 10,000 सिंगल स्टैंडर्ड आरएनएज हैं। इन आरएनएज की वजह से ये बहुत तेजी से म्यूटेट करता है, जिसकी वजह से इसके लिए कोई भी दवाई बना पाना थोड़ा डिफिकल्ट रहता है। अब इसमें आपको एक पॉलीप्रोटीन की लेयर्स देखने को मिलती है, जिसकी वजह से लाइक वी कैन से कि ये इवॉल्व बहुत फास्ट करता है। अब यहाँ इसके डायग्नोसिस के अंदर भी एक प्रॉब्लम आती है। अगर एंटीबायोटिक, एंटीबॉडीज के अकॉर्डिंगली इसे डायग्नोसिस किया जाए तो प्रॉब्लम यह है कि डेंगू के भी सेम एंटीबायोटिक्स जनरेट होते हैं, चिकनगुनिया, येलो फीवर, उनके सभी के सेम आपके लाइक एंटीबॉडीज जनरेट होती हैं। तो एंटीबॉडीज सेम जनरेट होंगी तो we can not differentiate between these pool of जो आपके वायरस से इन्फेक्टेड बीमारी हैं उनके बीच में हम सेग्रीगेशन या डिफरेंशिएशन नहीं कर पाएंगे। तो जनरली इसके लिए हम जेनेटिक लाइक जो बेसिस टेस्ट होता है ना, जेनेटिक टेस्ट टेस्टिंग, वो कंडक्ट की जाती है कि भाई एक्चुअल में ये चिकनगुनिया है, पोलियो है या क्या है।
अब यहां पर ये समझ में आया आपको। नाउ इसके बाद ये कहा जाता है कि भाई इसके लिए अगर इस बीमारी को कंट्रोल करना है तो हमारे को आरएनए जीनोम्स के ऊपर फोकस करना होगा, जहां पर हम ये देखते हैं कि इसके अंदर हाई पॉसिबिलिटी है म्यूटेशन की। अब म्यूटेशन की प्रोबेबिलिटी हाई है तो इसमें आप एक्चुअल में जब इसके थोड़ा जैसे जीनोम सीक्वेंसिंग की तो हमें पता लगा कि दो स्ट्रेन है, एक अफ्रीकन स्ट्रेन है, एक एशियन स्ट्रेन है। अफ्रीकन स्ट्रेन जो है वो बेसिकली अगर आप देखें तो लाइक जो आपको अभी रिसेंटली अमेरिका में जो लाइक अटैक देखने को मिला था जीका वायरस का, वो बेसिकली आप ये कह सकते हैं फ्रेंच पॉलिनेशिया से कहीं ना कहीं इसके लाइक अमेरिका में प्रोपोगेट हुआ था, जहां पर लाइक कुछ ट्रेवलर्स थे फ्रॉम दीज एरियाज, उनके कारण अमेरिका में ये स्प्रेड हुआ। Over a period of time अगर हम बात करें तो जीका वायरस में एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है, एक आप प्रिकर्सर्स का नाम याद रखना, पीआरएम। बेसिकली ये प्रिकर्सर मेम्ब्रेन है, प्रोटीन है एक तरह का। ये जो प्रोटीन है कौन सा, पीआरएम, आपको डायरेक्टली न्यूज़पेपर से ये नाम दे दीजिएगा, पीआरएम क्या है। It is a protein which is found in like जो आपका जीका वायरस है, जिसकी वजह से एक्चुअल में ये माइक्रोसेफेली जो, जो प्रॉब्लम देखने को मिलती, बच्चे का सर छोटा था, वो प्रॉब्लम बेसिकली इस प्रोटीन के कारण होती है। अभी ये शोध में पता लगा। एंड अगर साउथ अमेरिका में अगर हम जो ये स्ट्रेन हमें देखने को मिला वो स्पेसिफिकली इसी जो ये प्रोटीन है आपका पीआरएम, इसी के अंदर म्यूटेशन देखने को मिली थी, जिसकी वजह से ये माइक्रोसेफेली बीमारी वहां पर इतनी ज़्यादा फैली। ऑल्दो माइक्रोसेफेली को अगर हम ट्रैक करते हैं तो एशिया से ये बीमारी चली थी, थाईलैंड से, और वहां से एक्चुअल में ये ट्रांसमिट हुई है यूएसए के अंदर। तो यहाँ पर ये कहा जाता है कि लाइक, लाइक कुछ केसेस में अगर आप देखें जहां पर डेंगू और आपकी चिकन, ये जीका वायरस दोनों ही किसी पेशेंट को होते हैं, तो उस केस में यहाँ पर बीमारी के जो सिवियरिटी है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है, जिसके कारण पर्सन की डेथ तक हो सकती है। तो यहाँ पर एक लाइक चीज़ बताई गई है कि जब भी ये दोनों वायरस अटैक करते हैं किसी भी बॉडी पे ना, तो एक कॉमन आपको दोनों में चीज़ देखने को मिलती है, दैट इज ये सप्रेस करते हैं एक एंटी माइक्रोबियल पेप्टाइड को। प्रोटीन है, ये भी पेप्टाइड प्रोटीन है, ठीक है ना जी। ये एक प्रोटीन को आपके सप-, सप्रेस कर देते हैं जिसका नाम है रेल्म। क्या नाम है? रेल्म। तो जिसकी वजह से ये सिवियरिटी जो है इसकी वो और ज़्यादा इंक्रीज होती है। तो यहाँ पर यही कहा जाता है कि इनसे बचने के लिए we can use a technique जिसमें आजकल ऑस्ट्रेलिया में एक चीज को टेस्ट किया गया था, वालबाचिया को। वालबाचिया क्या है? बेसिकली एक आप ये कह सकते हैं एंशिएंट बैक्टीरिया है जो कि मोस्टली सभी ऑर्गेनिज्म में, मतलब जैसे मॉस्किटोज वगैरह में देखने को मिलता है, बट जिनमें भी वालबैचिया एब्सेंट है उनके केसेस में वो मच्छर कैरी करते हैं आपके like chikungunya, yellow fever, dengue और जीका जैसे वायरसेस को। तो यहाँ पर आप ये मान के चलें कि ये जो वालबैचिया है ये बैक्टीरिया है जो कि आपको अगर आप इंट्रोड्यूस करते हैं क्यूलेक्स मॉस्किटोज के अंदर, तो ये अगर फीमेल को फर्टिलाइज करेगा भी तो उनके एग से आगे बच्चे पैदा नहीं होंगे और वो फीमेल बैक्टीरिया कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हो कि लाइक उनके अंडे जल्दी मर जाएंगे। तो मच्छर की जो प्रॉब्लम है, मच्छर के काटने से जो प्रॉब्लम देखने को मिलती है हमें, ये चिकनगुनिया या मलेरिया एंड ऑल, ये सभी प्रॉब्लम्स को हम ख़त्म कर पाएंगे। तो यहाँ पर वॉलबैचिया बैक्टीरिया के बारे में याद रखना, इट्स अ बैक्टीरिया जो कि मॉस्किटो में इंट्रोड्यूस किए जाते हैं क्यूलेक्स में। क्यूलेक्स में इंट्रोड्यूस करके हम बेसिकली जो जितने भी मॉस्किटो बॉर्न डिजीज हैं उसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, बिकॉज जब भी क्यूलेक्स मॉस्किटो किसी भी फीमेल के साथ लाइक फर्टिलाइजेशन करेगा तो उससे जो एग्स हैं उनकी डेथ जल्दी हो जाएगी। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में, इन दोनों आर्टिकल में आपको इतना ही याद रखना था। किसी को कोई डाउट है? येलो फीवर भी एक काइंड ऑफ आपका लाइक जैसे डेंगू वगैरह है वैसे ही एक तरह का बुखार है जिसमें शरीर थोड़ा पीला पड़ जाता है। सिम्टम मोर और लेस सेम से ही देखने को मिलते हैं आपको। एंड इसके बाद आपको न्यूज़पेपर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी आज की क्लास लगाने के बाद। And what I will try to do is, मैं आपके साथ इसकी ना स्क्रीनशॉट शेयर कर दूंगा आज शाम तक ग्रुप में। मैं आपको इसके स्क्रीनशॉट शेयर करने स्टार्ट करूंगा, सो दैट जैसे ये है आर्टिकल, इसका एक स्क्रीनशॉट दे दिया आपको कि आप इसके साइड में जो लिखा हुआ उसको पढ़ सकें, ताकि आपको नोट्स बनाने की कोई ज़्यादा जरूरत ना पड़े। तो that what we can do. हाँ जी, यहाँ तक कोई डाउट हो किसी को तो पूछ सकते हैं, बाकी आज की क्लास में इतना ही था।
पीलिया इज समथिंग डिफरेंट। पीलिया में लीवर के ऊपर इंपैक्ट होता है, लीवर की फंक्शनिंग इंप्रॉपर होती है, जिसकी वजह से खून सूखने लग जाता है और खून सूखने की वजह से डेथ हो सकती है किसी भी पर्सन की। वो जॉन्डिस होता है। पीलिया मीन्स जॉन्डिस, yellow fever is something different. चलो जी, well and good, thank you Swati. अगर क्लास अच्छी लगती हो तो अपने दोस्तों वगैरह के साथ कोई ग्रुप वगैरह हो तो वहां पर भी प्रमोट कीजिए। इट विल कहीं ना कहीं मेरे को भी एक बूस्ट मिलेगा। जितने ज़्यादा बच्चे आप ऑनलाइन आएंगे उतना बढ़िया लगता है मुझे। सुदीप, जो वीकली क्लास हुई है ना, वो एक नया चैनल बनाया है हमने, UPSC, सुपर कोचिंग UPSC, उस चैनल पे हुई है वो क्लास। अरे अर्चना, अगर हम 10 लाख बसेस को, इलेक्ट्रिक बसेस को लेके आएंगे तो कहाँ से पोल्यूशन इंक्रीज होगा? वो तो डिपेंड करता है आप किस तरह की बसेस को लेके आ रहे हो। और वो 50-60 लाख जो आपकी बाइक्स चल रही है उससे तो कम ही पोल्यूशन करेंगी अगर वो डीजल भी होगी तो। वैसे तो सीएनजी हो सकती है, इट कैन बी इलेक्ट्रिक हो सकती है, अपने पास ऑप्शंस हैं। हाइड्रोजन फ्यूल सेल से भी चल सकती हैं वो। चलो एवरीवन टेक केयर, मिलते हैं अगली क्लास में कल, ठीक है जी, टेक केयर एवरीवन।